हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे और आज हम आपको anda dum biryani की रेसिपी कुकर में बनाकर दिखाएंगे। इसके लिए सबसे पहले कुकर पे बिल्कुल थोड़ा सा सरसों तेल को डालेंगे और गैस के फ्लेम को ऑन करते हुए अंडों पर हल्का-हल्का छेद बनाते हुए इसे तेल में डालकर फ्राई कर लेंगे। अंडों पर हल्के-हल्के छेद बना लें फ्राई करने से पहले, इससे हमारे अंडे जो हैं फ्राई करते वक्त नहीं फूलते हैं। आप चाहें तो इसके साथ में थोड़ा सा हल्दी और नमक डालकर भी फ्राई कर सकते हैं। कुछ देर में हमारे अंडे जब इस तरह से फ्राई हो चुके हों तब हम इसे कुकर में से निकाल करके रख लेंगे। अब हम कुकर पे लगभग तीन बड़े चम्मच सरसों तेल को डाल करके गरम करेंगे और तेल के गरम होने पर दो पीस पतले कटे हुए प्याज, प्याज को हम लोग जो है हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। कुछ देर में गैस के फ्लेम को कम करके इन फ्राई किए हुए प्याज को कुकर में से निकाल करके रखेंगे। कुकर में तेल अगर कम है तो थोड़ा सा डाल दें। और अब खड़े मसाले, दो छोटी इलायची, थोड़ा सा जीरा, बड़ी इलायची, लौंग, दालचीनी, चक्कर फूल, दो तेज पत्तों को डालेंगे और तीन पीस मीडियम आकार के पतले कटे हुए प्याज। प्याज के साथ चार पीस हरे मिर्च जिसे कि हमने बीच से चीरा लगा लिया है और प्याज को चम्मच से चलाते हुए हल्का गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करेंगे। प्याज को कुछ देर फ्राई करने के बाद इसके साथ में दो छोटी चम्मच कूटे हुए अदरक लहसुन और आधा चम्मच कूटे हुए हरे मिर्च। कुछ देर मीडियम आंच पर प्याज के साथ में इसे हम फ्राई कर लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट फ्राई करने के बाद अब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम कर लेंगे और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी, थोड़ी सी मात्रा में काली मिर्च का पाउडर और दो छोटी चम्मच बिरयानी मसाला। बिल्कुल लो फ्लेम पर इसे मिक्स करना है। सूखे मसाले हैं, जल सकते हैं, तो बिल्कुल लो फ्लेम पर इन मसालों को आप चम्मच से चलाते हुए थोड़ा सा मिक्स कर लें। मसालों को दो मिनट मिलाकर इसके साथ दो पीस कटे हुए टमाटर को डालेंगे। साथ में एक से डेढ़ चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और मसालों के साथ टमाटर को सॉफ्ट होने तक कुछ देर पकाएंगे। लगभग चार से पाँच मिनट पकाने के बाद टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इस पर दो बड़े चम्मच दही डालेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे।
कुछ देर में मसाले बिल्कुल अच्छी तरह से तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं। अब इसके साथ में कटा हुआ धनिया पत्ता, थोड़ा सा पुदीना का पत्ता, चुटकी भर गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा फ्राई किए हुए प्याज को डालेंगे। मिक्स करेंगे मसालों के साथ इसे कुछ देर तक। और अब इस मीडियम साइज़ के ग्लास से इस पर हम दो गिलास पानी को ऐड कर रहे हैं। फ्राई किए हुए अंडों को डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। जिस ग्लास से हमने दो गिलास पानी डाला है, उसी ग्लास से डेढ़ ग्लास बासमती चावल को धोकर इसमें हम डाल रहे हैं। चावल को डालकर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और अब कुकर के ढक्कन को बंद करके हाई फ्लेम पर दो सीटी पकाएंगे। दो सीटी के बाद कुकर का गैस जब ख़त्म हो चुका हो तब हम इसके ढक्कन को ओपन करेंगे और देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से बिरयानी तैयार है। ऊपर से हरा धनिया, कुछ पुदीना के पत्ते और फ्राई किए हुए प्याज। खाते वक्त अच्छी तरह से मिक्स कर लें। थोड़ा सा कटा हुआ नींबू डाल करके सर्व करें और खाएं। ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करें और नए हैं हमारे चैनल पर तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।